Hello students, welcome to AAA Bright Academy. Students, अपनी weekly current affairs सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज कवर करेंगे 20 से 26 December की current affairs. सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को अच्छे से कवर करने की कोशिश करेंगे। अगर हमसे जुड़े रहना चाहते हैं do subscribe channel, press the bell icon. So start करते हैं पहली न्यूज़ के साथ। तो पहली न्यूज़ हमारे पास ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स 2020। देखिए, एक हमारे पास इंडेक्स आया है, एक रिपोर्ट आई है बेसिकली, और आपको पता ही होगा कि ऐसे इंडेक्स और ऐसी रिपोर्ट्स को लेकर सीधा सीधा क्वेश्चन आ जाता है कि आप इसमें इंडिया का रैंक बताइए। तो ये रिपोर्ट हमारे पास दी किसके द्वारा गई है? कैटो इंस्टीट्यूट के द्वारा, जो कि यूनाइटेड स्टेट का इंस्टीट्यूट है। और दूसरा हमारे पास एक और ऑर्गेनाइजेशन इसमें इन्वॉल्व है, दैट इज फ्रेजर इंस्टीट्यूट और इन कनाडा। तो इन दोनों ने मिलकर ये रिपोर्ट हमारे पास दी है। इसमें इंडिया का रैंक क्या रहा, याद रखिएगा ट्रिपल वन। ठीक है, इंडिया का रैंक रहा ट्रिपल वन, याद रखना थोड़ा सा और आसान हो जाता है, कुछ ऐसा नंबर हो हमारे पास। तो 162 कंट्रीज में इंडिया ट्रिपल वन नंबर पर रहा। न्यूजीलैंड ने इस रैंक में, इस इंडेक्स में टॉप किया है। टॉप किसने किया है हमारे पास? न्यूजीलैंड ने। पहले तो दो क्वेश्चन ये सीधे सीधे क्वेश्चन हमारे पास हो जाते हैं। Over the period of time कई सारे इंडस्ट्रीज, कई सारे हमारे पास रिपोर्ट्स हमें देखने को मिली हैं। जैसे कि एक बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट होती है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स, जिसमें इंडिया का रैंक रहा था 142। याद रखिएगा, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में हमारे पास इंडिया का रैंक कितना रहा था? 142। और वहीं ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स में इंडिया का रैंक रहा 111। चलिए आपसे मैं क्वेश्चन पूछ लेता हूं। अभी recently global economic freedom index 2020 report आई थी, ग्लोबल इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स 2020, उसमें इंडिया का रैंक क्या था? जरा जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। हाँ जी, ग्लोबल इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स 2020 में इंडिया का रैंक क्या रहा था, वो जल्दी से कमेंट करके बताइए। ओके, याद रखेंगे हमारे पास इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स में इंडिया का रैंक रहा था 105। याद रखेंगे इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स में इंडिया का जो रैंक था, ठीक है, ग्लोबल इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स में जो इंडिया का रैंक था दैट इज 105। नेक्स्ट न्यूज की तरफ चलते हैं। डीआरडीओ डेवलप्ड सिस्टम। देखिए डीआरडीओ ने यहां पर तीन सिस्टम डेवलप किए हैं और उसको हमारी आर्म्ड फोर्सेस को सौंप दिया है। ये जो हैंडओवर हुआ है वो राजनाथ सिंह के द्वारा हुआ है, जो भारत के डिफेंस मिनिस्टर हैं। और ये तीन सिस्टम किस किस तरह के हैं वो देख लेते हैं। सबसे पहले हमारे पास आ जाता है बॉर्डर सर्विलेंस सिस्टम। सर्विलेंस का मतलब होता है नजर रखना, बॉर्डर सर्विलेंस सिस्टम जिसको नाम दिया गया है बॉस। फिर हमारे पास Indian maritime situational awareness system IMSAS, जो कि हमारे पास हमारी नेवी यूज करेगी बेसिकली। और फिर हमारे पास एयरफोर्स के लिए अस्त्र एम के वन मिसाइल। ये जो मिसाइल है हमारे पास एयर टू एयर मिसाइल है। तीनों के बारे में देख लेते हैं। बॉस की जब मैं बात करता हूं, that is all weather electronic surveillance system designed for automatic detection of intrusion in harsh altitude and sub zero temperature area. Specially कौन से एरियाज की यहां पर बात हो रही है? जो हमारे पास लद्दाख वाले एरियाज है। तो लद्दाख वाले एरिया में कोई भी अगर टेम्परेचर में वेरिएशन होती है, देखिए ध्यान सुनिएगा, अगर कोई टेम्परेचर में वेरिएशन होगी तो उससे पता चल जाएगा कोई हमारी तरफ मूव कर रहा है। तो बेसिकली हार्श हार्श और हाई एल्टीट्यूड में ये जो सर्विलेंस है सिस्टम है, ये बोस जो सिस्टम है वो नजर रखने के लिए यूज किया जाएगा। फिर हमारे पास जो इमसास है इसको यूज करेगी कौन, हमारे पास इंडियन नेवी। ये एक हाई परफॉर्मेंस सॉफ्टवेयर है जिसका काम रहेगा मैरीटाइम सिचुएशनल पिक्चर को प्रोवाइड करना इंडियन नेवी को। यहां पर एक स्टूडेंट एक पॉइंट मैं और आपको बताना चाहूंगा, हमारे पास Indian navy building awareness system, हमारी इंडियन नेवी एक सिस्टम बिल्डअप कर रही है जिसका नाम है त्रिगुण। ये एक बहुत ही हाईली एडवांस सिस्टम होगा जिसकी डेवलपमेंट ऑन गोइंग है और 2024 तक बनकर ये तैयार हो जाएगा। तो याद रखना त्रिगुण का जो संबंध है वो किससे है, त्रिगुण का जो संबंध है that is subjected to Indian navy. Indian navy से ये कहीं ना कहीं संबंधित है और ये बनकर तैयार हो जाएगा 2024 तक। ओके, इसके अलावा स्टूडेंट याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर मैं बताना चाहूंगा कि एक अस्त्र नाम की हमारे पास मिसाइल है। जब मैं अस्त्र मिसाइल की बात करता हूं तो बियॉन्ड विजुअल रेंज बीवीआर, एक तो ये फुल फॉर्म याद रखिएगा कि जहां तक दिखाई ना दे उसके दूर जाकर ये हमारे पास मार कर सकती है। एयर टू एयर मिसाइल है, यानी कि बेसिकली एयरफोर्स इसका यूज करेगी। तो ये तीनों सिस्टम याद रखेंगे, क्वेश्चंस इनके बारे में पूछा जा सकता है। चलिए आपसे मैं क्वेश्चन पूछ लेता हूं। मैंने हाई एल्टीट्यूड की बात की थी, तो हमारी एक दिहर लैब है, ठीक है, हमारे पास एक दिहर लैब है जिसकी फुल फॉर्म है हमारे पास defence institute of high altitude research, ठीक है, defence institute of high altitude research. इसकी लोकेशन बताइए, दिहर कहां पर लोकेटेड है भारत में? जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि दिहर भारत में कहां पर लोकेटेड है। हाँ जी स्टूडेंट, जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि दिहर भारत में कहां पर लोकेटेड है। सो याद रखिएगा स्टूडेंट, दिहर भारत में लोकेटेड है लेह लद्दाख में। जी हाँ, ये डीआरडीओ की एक हाई एल्टीट्यूड रिसर्च लेबोरेटरी है जिसकी फुल फॉर्म है defence institute of high altitude research, ठीक है, जो कि लेह लद्दाख में हमारे पास सिचुएटेड है। तो इसके इसके बारे में भी याद रखिएगा, ये अभी न्यूज में थी रिसेंटली, ठीक है। ओके, नेक्स्ट हमारे पास Russia launches 36 UK telecom satellites. अब देखो, रशिया की जो स्पेस एजेंसी है उसका नाम है रोसकोसमोस। उन उसने यूनाइटेड किंगडम के 36 टेलीकॉम सैटेलाइट्स लॉन्च किए हैं। तो इसमें इंडिया कहां से आ गया, इसमें इंडिया का क्या लेना देना रहा? तो देखिए, पहली बात तो ये, हमारे पास जो सैटेलाइट है वो लॉन्च किए गए हैं वॉचचौनी लॉन्च साइट से, ठीक है। सो अब इंडिया का इसमें क्या कंसर्न? एक्चुअली जो सैटेलाइट्स हैं वो किसने बनाए हैं? ब्रिटिश कंपनी वन वेब ने। इसका नाम बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए। एक्चुअली वन वेब एक ऐसी कंपनी है जिसका मेन ऑब्जेक्टिव है पूरे वर्ल्ड में फ्री इंटरनेट प्रोवाइड करना। जी हाँ, मेन ऑब्जेक्टिव क्या है इसका, मैं थोड़ा सा यहां पर बता देता हूं आपको। वन वेब कंपनी का जो मेन ऑब्जेक्टिव है that is to provide free internet services throughout the world, ठीक है। और इसके लिए वो क्या करेंगे, अ ग्रुप ऑफ सैटेलाइट, ठीक है, a group of satellite will be deployed, ठीक है, पूरे विश्व में इंटरनेट प्रोवाइड करने के लिए बहुत सारे सैटेलाइट्स को लॉन्च करेंगे। और ये इनका प्रोजेक्ट था, बहुत ही एम्बिशियस प्रोजेक्ट था, लेकिन ये कंपनी कुछ टाइम पहले बैंकरप्ट हो गई। तो बैंकरप्ट जब ये हुई, इसने अपने आप को दिवालिया घोषित कर दिया, तो इस कंपनी को खरीदा गया। अब ये खरीदा किसने? 50% इसमें शेयर है यूके गवर्नमेंट के। और आपको सुनकर थोड़ी सी हैरानी भी हो सकती है और खुशी भी हो सकती है कि बाकी के जो 50% है वो भारती एयरटेल के हैं, यानी जिसके वही एयरटेल कंपनी जिसके चेयरमैन सुनील भारती मित्तल हैं। तो उस कंपनी ने इस कंपनी को खरीद लिया, मतलब कि ऑलमोस्ट 50% शेयर जो है इसमें वो इंडियन कंपनी के हैं। तो आने वाले टाइम में एयरटेल इस कंपनी का यहां पर यूज करते हुए, इस कंपनी के सैटेलाइट्स यूज करते हुए भारत में हाई स्पीड इंटरनेट प्रोवाइड कर सकती है और इवन भारत में नहीं पूरे वर्ल्ड में इंटरनेट के दुनिया में एक नई रेवोल्यूशन ला सकती है। तो ब्रिटिश की वन वेब कंपनी के बारे में याद रखना कि ब्रिटिश की जो वन वेब कंपनी है, ब्रिटिश वन वेब कंपनी, उसमें किस इंडियन कंपनी ने 50% शेयर खरीदे हुए हैं, क्योंकि rest of the 50% is subjected to UK government. तो ये सारे के सारे पॉइंट्स हमारे पास आपको याद रखने हैं। देखिए स्पेस की अगर मैं बात करूं तो स्पेस में भी इंडिया बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है। इवन भारत की कई सारी प्राइवेट स्पेस कंपनीज भी आगे आ रही हैं। अभी आपको मैं यहां पर एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगा। एक हमारे पास अभी रिसेंटली हमने एक न्यूज की थी कि पीएसएलवी का यूज करके 2021 की स्टार्टिंग में भारत की एक प्राइवेट स्पेस कंपनी अपने कुछ सैटेलाइट्स को लॉन्च करवाएगी और ताकि वो एक मॉनिटरिंग का काम कर सके बेसिकली। हाँ जी, आप मुझे बताइए स्टूडेंट, कौन सी प्राइवेट कंपनी ने हमारे पास न्यू एनएसआईएल के साथ, ठीक है, न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड के साथ एग्रीमेंट साइन किया है टू लॉन्च द सैटेलाइट्स? जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए किस प्राइवेट स्पेस कंपनी ने हमारे पास पीएसएलवी का यूज करके रॉकेट लॉन्च करने की घोषणा की है 2021 में। सो याद रखिएगा स्टूडेंट, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बन जाता है हमारे पास। पिक्सल, हमारे पास एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्पेस कंपनी रिसेंटली एस्टेब्लिश हुई है पिक्सल के नाम से, जो एक ग्रुप ऑफ सैटेलाइट्स को लॉन्च करेगी। काफी सारे सैटेलाइट्स लॉन्च किए जाएंगे ताकि मॉनिटरिंग वगैरह की जा सके डिफरेंट डिफरेंट चीजों को लेकर। चलिए जी, नेक्स्ट हमारे पास justice S Muralidhar elevated as chief justice of Orissa high court. देखिए आप समझिएगा student, justice L S Muralidhar पहले हमारे पास जज थे Punjab and Haryana high court में, और अब इनको चीफ जस्टिस नियुक्त कर दिया गया है उड़ीसा हाई कोर्ट में। तो ये अपने आप में एक इंपॉर्टेंट न्यूज, क्योंकि पंजाब से रिलेटेड जो बच्चे होंगे, स्पेशली जिनके पंजाब और हरियाणा के जो भी एग्जाम, स्टेट एग्जाम है, तो उससे कहीं ना कहीं कनेक्टेड हो जाती है न्यूज। ये हमारे पास अप्रूवल दिया चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने। तो पहले तो आप ये भी याद रखिएगा कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन है सुप्रीम कोर्ट में, वो है शरद अरविंद बोबडे। और एस मुरलीधर अब कहां पे चीफ जस्टिस बन गए हैं? उड़ीसा हाई कोर्ट में। चलिए, जब मैं हाई कोर्ट्स की बात करता हूं तो पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट अपने आप में खास है। जानते हो स्टूडेंट क्यों? देखिए, हमारे पास भारत की दो हाई कोर्ट्स ऐसी हैं जो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंडर आती हैं। जी हां, आपको सुनकर शायद हैरानी हो, लेकिन that is one of the truth कि दो हमारे पास वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हमारे पास के अंदर कंसीडर की जाती है दो हाई कोर्ट्स की बिल्डिंग। एक तो है Punjab and Haryana high court, ठीक है, Punjab and Haryana high court की जो बिल्डिंग है वो हमारे पास क्यों कंसीडर की जाती है, क्योंकि रिसेंटली यूनेस्को ने क्या डिक्लेयर किया था कि जो हमारे पास ली कार्बूजियर की बनाई हुई जितनी भी बिल्डिंग्स हैं हमारे पास चंडीगढ़ में, वो हमारे पास कंसीडर की जाएंगी UNESCO world heritage site. Apart from that Bombay high court, जी हाँ, apart from that Bombay high court, इसकी जो बिल्डिंग है ये हमारे पास Victorian art deco building that is also considered as UNESCO world heritage site. तो आपने याद रखना है कौन सी दो हाई कोर्ट्स ऐसी हैं जो हमारे पास यूनेस्को की विश्व विरासत वर्ल्ड हेरिटेज साइट कंसीडर की जाती हैं। चलिए मैं आपसे क्वेश्चन पूछ लेता हूं, पर जितने भी हाई कोर्ट्स भारत में हों सब हमारे पास किसके अंडर रहेंगी? सुप्रीम कोर्ट के अंडर। तो मैं यहां पर एक क्वेश्चन पूछता हूं कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड, पॉलिटी से related, under which article of the constitution all high courts in India are bounded by judgment of Supreme Court. आप जरा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, under which article all high courts in India are bounded by judgment of Supreme Court. किस आर्टिकल के तहत यह कहा गया है कि जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है वो सभी हाई कोर्ट्स को माननी पड़ेगी? हाँ जी स्टूडेंट्स, ओके, याद रखिएगा स्टूडेंट, ये आता है हमारे पास आर्टिकल नंबर 141। आर्टिकल नंबर 141 ये बोलता है कि जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है वो बाउंडेड होगी, सबके ऊपर एनफोर्स होगी, जितनी भी भारत में हाई कोर्ट्स हैं उन सबको ये जजमेंट माननी पड़ेगी। Is that clear? Okay, next हमारे पास पीएम नरेंद्र मोदी ऑनर्ड रतन टाटा। देखिए हमारे पास एसोचैम की फाउंडेशन डे था अभी रिसेंटली। एसोचैम क्या है? Associated chambers of commerce and industry of India, ठीक है। तो इसका अभी फाउंड, फाउंडेशन डे था। तो यहां पर क्या हुआ कि एक थीम रखी गई, India's resilient Atmanirbhar road map towards five trillion dollar economy. तो हम लगातार कोशिश कर रहे हैं कि भारतीय अर्थव्यवस्था पांच ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी पे पहुंच जाए। रफली अगर अभी राइट now मैं बात करूं, हम तीन ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी पर पहुंच पाए हैं, तो यहां पर पांच ट्रिलियन डॉलर पे पहुंचने का लक्ष्य रखा गया है। जबकि 2020 में हमारी ग्रोथ रेट जो है वो नेगेटिव रही है। जी हाँ, याद रखेंगे 2020 में ग्रोथ रेट नेगेटिव रही है। अब यहां पर इस पूरी सिस्टम के अंदर क्या हुआ कि हमारे पास जो पीएम नरेंद्र मोदी हैं उन्होंने इस कॉन्फ्रेंस को, वीडियो कॉन्फ्रेंस को हमारे पास यहां पर अपना एड्रेस भी डिलीवर किया और साथ में रतन टाटा को अवार्ड दिया ASSOCHAM enterprise of the century award. मतलब कि एक्चुअली रतन टाटा ने जो अवार्ड रिसीव किया है वो टाटा ग्रुप के बिहाफ पे किया है। तो टाटा ग्रुप जो है वो भारत का एक बहुत बड़ा ग्रुप है, तो उसके बिहाफ पर रतन टाटा को अवार्ड दिया गया enterprise of the century award, क्योंकि टाटा ग्रुप ने भारत के लिए बहुत कुछ किया है। ऑल दो टाटा ग्रुप के करंट चेयरमैन कौन है? एन चंद्रशेखरन। याद रखिएगा टाटा ग्रुप के राइट नाउ चेयरमैन कौन है? एन चंद्रशेखरन। लेकिन ये अवार्ड हमारे पास रतन टाटा ने रिसीव किया, जो कि हमारे पास एक इंपॉर्टेंट रोल अभी भी प्ले कर रहे हैं इन टाटा ग्रुप। देखिए टाटा ग्रुप की जब मैं बात करता हूं, थोड़ा सा इसके बारे में, टाटा ग्रुप के बारे में भी जान लेते हैं। टाटा ग्रुप हमारे पास 1868 में एस्टेब्लिश हुआ था। कब एस्टेब्लिश हुआ था? 1868 में बाय जमशेद जी टाटा। जमशेद जी टाटा जी ने इसको हमारे पास 1868 में एस्टेब्लिश किया था। और टाटा ग्रुप हमेशा देश को जब भी जरूरत हुई है, देश के हित के लिए सामने आया है। जैसे कि अगर आपको पता हो कोविड नाइनटीन के दौरान हमारे पास रतन टाटा जी ने अनाउंसमेंट की थी कि 1500 करोड़ वो देंगे पीएम केयर फंड में, जो कि बहुत बड़ी अमाउंट थी। सबसे बड़ी कंट्रीब्यूशन अगर किसी कॉर्पोरेट ने की थी तो दैट इज टाटा ग्रुप। 1500 करोड़ रुपए पीएम केयर फंड में इन्होंने डाल दिए थे। देखिए सिर्फ रतन टाटा सिर्फ इंडिया में एक रिस्पेक्टेड पर्सनालिटी नहीं है। अभी आपको मैं बताना चाहूंगा एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट कि इसराइल ने, आप नोट डाउन कर सकते हैं कि इसराइल के जो चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स हैं, इसराइल की जो इंडस्ट्री है, उसने भी ग्लोबल विजनरी का अवार्ड दिया है रतन टाटा को। सो आप याद रखिएगा कि हमारे पास इसराइल चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने किसको ग्लोबल विजनरी अवार्ड के साथ सम्मानित किया है, तो अगेन आंसर रहेगा रतन टाटा। ओके, तो ये सारे पॉइंट्स आप याद रखेंगे। लेकिन मैं यहां पर आपको क्वेश्चन पूछना चाहूंगा। देखिए टाटा जाना जाता है स्टार्टिंग से अपने स्टील प्लांट के लिए। जी हां, टाटा को किस किस पहचान कब से मिली? जब टाटा ने टिस्को को एस्टैब्लिश किया। टाटा को पहचान कब से मिली? जब टाटा ने टिस्को को एस्टैब्लिश किया। ठीक है, सो टाटा स्टील कॉर्पोरेशन, ठीक है, Tata iron and steel corporation. तो ये हमारे पास जब टिस्को एस्टेब्लिश हुआ जमशेदपुर में, तब टाटा को एक अलग पहचान मिली। तो मैं आपसे पूछना चाहूंगा टिस्को को कौन से ईयर में एस्टेब्लिश किया था जमशेदजी टाटा ने? जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिए। TISCO establish in which year? ठीक है, कौन से ईयर में टिस्को एस्टेब्लिश हुई? एक बहुत ही पुरानी कंपनी में से एक है TISCO, Tata iron and steel company. Okay, TISCO establish हुआ स्टूडेंट 1907 में जमशेदपुर में। ठीक है, 1907 Jamshedpur, Tata iron and steel company. और याद रखिएगा रतन टाटा को अभी यहां पर ASSOCHAM enterprise of the century award से सम्मानित किया गया है। दूसरा, इजराइल चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने रतन टाटा को दिया है ग्लो, ग्लोबल विजनरी अवार्ड। ठीक है, ग्लोबल विजनरी अवार्ड। ठीक है, चलिए जी आगे चलते हैं। World Bank EODB. So World Bank has released updated ease of doing business report of 2018 and 2020, but we are concerned with more about 2020 report. So ease of doing business, देखिए पहली बात तो आपने याद रखना है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की रिपोर्ट कौन देता है? World bank. अब ये ईज ऑफ डूइंग बिजनेस होता क्या है कि मान लीजिए अगर मैं कोई फॉरेन कंपनी को इंडिया में उसका प्लांट एस्टेब्लिश करना चाहूँ, या मतलब कि कोई नया प्लांट या नई कंपनी आप इंडिया में खड़ी करना चाहें, कोई इंडियन बंदा भी है या कोई फॉरेन से आता है कंपनी खड़ी करना चाहे, तो उसे कितनी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है।
उसको लेकर हमारे पास ये रिपोर्ट प्रिपेयर की जाती है। कहीं ना कहीं कंपनी शुरू करनी है, जो कंपनी ऑन गोइंग, जो कंपनी चलाई जा रही है, उसको लेकर कितनी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। So ease of doing business report में आपने एक तो ये याद रखना है कि सेवनटीन एडिशन में इंडिया का रैंक क्या रहा। सो इंडिया का रैंक रहा सिक्सटी थर्ड। पहला क्वेश्चन तो हमारे पास ये हो गया, स्टार में मार्क कर देता हूं। दूसरा क्वेश्चन जो आपने याद रखना है कि टॉप रैंक किस कंट्री का रहा। सो टॉप रैंक रहा हमारे पास न्यूजीलैंड का और सेकंड नंबर पर रहा सिंगापुर। सो न्यूजीलैंड हमारे पास बिजनेस करने के लिए एक ऐसी कंट्री है जहां पर आप आसानी से अपना बिजनेस कंडक्ट कर सकते हैं। ऑल्दो भारत ने पिछले काफी, पिछले कुछ समय में काफी इंप्रूवमेंट की है। जैसे कि अगर मैं आपको बता दूं, कुछ साल पहले हम इस रिपोर्ट में हंड्रेड से ऊपर होते थे, हमारा रैंक जो था हंड्रेड अबव होता था, लेकिन पिछले कुछ टाइम में हमने यहाँ पर काफी चीजों को सिंपल किया है और इसी के चलते हमारे पास जो रैंक है वो हमारे पास थोड़ा सा सही होता दिखाई दिया है। लेकिन अभी एक नेगेटिव न्यूज इस चीज को लेकर देखने को मिली थी हमारे पास, जो कि कहीं ना कहीं इंडियन मेक इन इंडिया को भी नुकसान पहुंचाएगी और इंडियन मैन्युफैक्चरिंग हब बनने की तरफ जो बढ़ रहा है इंडिया, उसको भी कहीं ना कहीं एक धक्का पहुंचाती है। वो क्या, कर्नाटक में आईफोन की फैक्ट्री के ऊपर उनके एम्प्लॉयज ने हमला कर दिया था। आपको बता दूं कि आईफोन की एक हमारे पास सप्लायर कंपनी है जिसने अपना प्लांट कर्नाटक में लगाया है, जिसमें मेक इन इंडिया कैंपेन के तहत इंडिया में आईफोन की हमारे पास असेंबलिंग हो रही है। जी हाँ, और कर्नाटक में क्या हुआ कि हमारे पास उस इवेंट के दौरान कंपनी के एम्प्लॉयज ने जो कंपनी के अंदर तोड़फोड़ की, इसको इंटरनेशनल मीडिया ने काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट किया, स्पेशली चाइना ने इसको बहुत तवज्जो दी और सबको दिखाने की कोशिश की अगर आप इंडिया में जाएंगे तो ये हाल हो सकता है। सो ये चीज़ें, ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, ठीक है, ऐसी चीज़ों से इंडिया को कहीं ना कहीं बचना चाहिए। चलिए मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं यहां पर कि आप मुझे उस एप्पल के सप्लायर का नाम बताइए जो इंडिया में हमारे पास जो सब इंडिया में आईफोन की असेंबलिंग कर रहा है कर्नाटक में, जिस प्लांट के ऊपर हमारे पास अभी अटैक हुआ था। तो मेरा क्वेश्चन आप लोगों से है, which Apple supplier factory recently in news from Karnataka? Which Apple supplier factory recently in news from Karnataka? Karnataka में किस एप्पल सप्लायर की फैक्ट्री के ऊपर हमारे पास अटैक हुआ था? तो ये हमारे पास है विस्ट्रॉन। जी हाँ, याद रखेंगे, विस्ट्रॉन नाम की हमारे पास एक supplier company, Apple supplier company है, ठीक है, एप्पल के साथ मिलकर काम करती है। तो आप देखेंगे कि एप्पल खुद अपने फोन ज्यादातर नहीं बनाता, उसकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए कई सारी प्राइवेट सप्लायर कंपनी जो है वो काम करती हैं, ठीक है, जैसे फॉक्सकॉन है, विस्ट्रॉन है, देयर सो मेनी कंपनीज। तो इनके नाम भी आपको कहीं ना कहीं पता होने चाहिए, एग्जाम में इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट हमारे पास India first hypersonic wind tunnel test facility. देखिए हाइपरसोनिक क्या होता है, पहले तो आप ये समझिए, hypersonic means multiple times faster than the speed of sound, ठीक है। मैं कुछ बोलता हूं, आपके ईयर तक पहुंचने में से कुछ टाइम लगता है, लेकिन कुछ चीज़ ऐसी होती हैं हमारे पास, कुछ कई स्पीड्स ऐसी होती है कुछ चीज़ों की जो इससे भी फास्ट होती हैं, तो उनको हम बोलते हैं सुपरसोनिक। और जब सुपरसोनिक से भी ज़्यादा फास्ट हो उसको बोलते हैं हाइपरसोनिक, ठीक है। और यहाँ पर भारत में पहली हाइपरसोनिक विंड टनल कहाँ बनी है? Doctor APJ Abdul Kalam missile complex. तो पहले तो आपको ये पता होना चाहिए doctor APJ Abdul Kalam missile complex Bharat में कहाँ है? हैदराबाद में। हैदराबाद कहाँ है? तेलंगाना में। तो यहां पर हमने बनाई है एडवांस हाइपरसोनिक विंड टनल, ठीक है, advance hypersonic wind tunnel HWT। अब इसमें क्या होगा कि हम अपने जो फाइटर जेट्स हैं या जो बाकी मिसाइल्स टेक्नोलॉजी है उसको हाई प्रेशर में टेस्ट कर सकेंगे। स्पीड जो रहेगी यहां पर मैक 5 टू मैक 12, ये मेजरिंग यूनिट होती है। देखिए इंडिया का मेन टारगेट आने वाले फ्यूचर में क्या है कि हम हाइपरसोनिक मिसाइल्स बना पाए। हमारा मेन टारगेट क्या है कि हम हाइपरसोनिक मिसाइल्स बना पाए। तो यहां पर आप देखेंगे कि हाइपरसोनिक मिसाइल्स बनाने का काम कहीं ना कहीं चल रहा है। तो यहां पर हमारे पास <coughs> अभी रिसेंटली डीआरडीओ ने अभी टेस्ट फायर किया था HSTDV, ठीक है, HSTDV। So what is HSTDV? That is hypersonic technology demonstrating demonstration vehicle, ठीक है, फुल फॉर्म याद रखेंगे, हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन व्हीकल। तो हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन व्हीकल ये क्या था? बेसिकली हम एक काम कर रहे हैं, हमारा मेन ऑब्जेक्टिव क्या है कि अल्टीमेटली आगे चलकर हम हाइपरसोनिक मिसाइल जो है वो कहीं ना कहीं डेवलप करें, ठीक है, हाइपरसोनिक मिसाइल को कहीं ना कहीं हम डेवलप करें। मेन टारगेट मेन ऑब्जेक्टिव हमारा वो चल रहा है। सो, मेरा आपसे क्वेश्चन स्टूडेंट ये है कि डीआरडीओ, ये सब कंट्रीब्यूशन हो रहा है डीआरडीओ की तरफ से, ये जो हमारे पास हाइपरसोनिक विंड टनल बनी है ये सब कुछ किसकी तरफ से हो रहा है? That is by DRDO. चलिए आपसे डीआरडीओ से रिलेटेड मैं क्वेश्चन पूछ लेता हूं। डीआरडीओ ने अभी रिसेंटली वरुण अस्त्र बनाकर हमारे डिफेंस फोर्सेस को हैंडओवर किया था, ठीक है, वरुण अस्त्र बनाकर हमारी डिफेंस फोर्सेस को हैंडओवर किया था। तो ये वरुण अस्त्र है क्या? कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके बताइए कि वरुण अस्त्र है क्या। ये कोई मिसाइल है, रडार है, ठीक है, या फिर हमारे पास आ, कोई और चीज है, ठीक है, है क्या ये? सो व्हाट इज वरुण अस्त्र? आप जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। सो, वरुण अस्त्र जो रिसेंटली हमने अभी टेस्ट किया था, कंप्लीटली सक्सेसफुल टेस्ट रहा था और अब हैंड ओवर करने की बात ऑलमोस्ट हो चुकी है इसको। सो, ये एक टॉर्पीडो है स्टूडेंट। टॉर्पीडो क्या होता है? जो हमारे पास सबमरीन्स यूज करती है। सबमरीन्स क्या करती हैं? हमारे पास अंडर वाटर मूव करती हैं और सबमरीन्स कुछ लेटेस्ट वेपन्स का यूज करती हैं जिससे दूसरे दुश्मन को डिस्ट्रॉय किया जा सके। तो उसमें से एक होता है टॉर्पीडो। तो आप याद रखिएगा कि वरुण अस्त्र हमारे पास क्या था? इट्स अ टॉर्पीडो, ठीक है, ओके।
नेक्स्ट हमारे पास नेक्स्ट न्यूज की तरफ मूव ऑन करते हैं। नेक्स्ट न्यूज हमारे पास आ जाती है inclusion of four indigenous games to be a part of Khelo India Youth Games. बड़ी इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट न्यूज स्टूडेंट, ध्यान से सुनिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा। हमारे पास क्या है कि Ministry of Youth Affair and Sports ने क्या कहा है कि जो 2021 में खेलो इंडिया यूथ गेम्स होंगी, पहला क्वेश्चन तो ये 2021 की खेलो इंडिया यूथ गेम्स कहाँ होंगी? पंचकूला हरियाणा में। पहला क्वेश्चन तो ये हो गया कि 2021 की खेलो इंडिया यूथ गेम्स कहाँ होंगी? पंचकूला हरियाणा में। उसके अंदर चार इंडिजीनियस स्पोर्ट्स को, इंडिजीनियस जो भारत के ही हमारे पास स्पोर्ट्स हैं, गेम्स हैं, उनको इंक्लूड किया जाएगा। इसमें एक तो है कलारी पयाटू। कलारी पयाटू क्या है हमारे पास? A martial art from Kerala, ये केरला से रिलेटेड हमारे पास एक मार्शल आर्ट है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है मलखंब। मलखंब आपने देखा होगा, एक हमारे पास जो एथलीट्स होते हैं वो हमारे पास वुडन पोल के ऊपर जिम्नास्टिक परफॉर्म करते हैं। ये बड़ा फेमस है भारत में, स्पेशली दो स्टेट्स में, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में। तो याद रखना कि हमारे पास मलखंब का मेन जो संबंध है वो किस किस से है? दो स्टेट से है, that is Madhya Pradesh and Maharashtra. Next gatka, तो हमारे पास नॉर्थ इंडिया में बहुत ही फेमस है गतका, लेकिन स्पेशली इसका ओरिजिन कहां से है? पंजाब से। ये हमारे पास एक फाइटिंग स्टाइल है, निहंग सिख वॉरियर्स मेनली इसको प्रैक्टिस करते हैं for self defence and sports. फिर थांगटा, थांगटा एक मार्शल आर्ट है जिसका ओरिजिन हुआ है मणिपुर में। तो बेसिकली आपको एक तो ये याद रखना है कि कौन कौन सी हमारे पास इंडिजिनस गेम्स को यहाँ पर हिस्सा बनाया गया है, दूसरा आपको ये याद रखना है कौन कौन सी स्टेट से सब्जेक्टेड है। और हमारे पास youth affair and sports minister कौन है? किरण रिजिजू। नाम याद रखेंगे, who is the minister of youth affair and sport? Kiren Rijiju. मेरा क्वेश्चन आप लोगों से ये है कि किरण रिजिजू ने खेलो इंडिया यूथ गेम्स में पार्टिसिपेट करने के लिए, इसके साथ पार्टिसिपेट करने के लिए इन गेम्स के साथ ही एक ग्रुप को इनवाइट किया है, एक कंट्रीज के ग्रुप को इनवाइट किया है। किस ग्रुप को, किस कंट्रीज के ग्रुप को इनवाइट किया है to be a part of Khelo India Youth Games 2021? जल्दी से बताइए। During Khelo India Youth Games which group members invited by Kiren Rijiju? तो याद रखिएगा स्टूडेंट, दैट इज ब्रिक्स। हाँ जी, किसको इनवाइट किया है? जो हमारे पास ब्रिक्स के मेंबर कंट्री हैं उनको कहीं ना कहीं यहां पर इनवाइट किया गया है। और देखिए स्टूडेंट, ब्रिक्स के मेंबर्स को इनवाइट करना एक और ज्यादा ब्रिक्स को और क्लोज लाने का एक यहां पर अच्छा मैसेज और संदेश दिया गया है किरण रिजिजू द्वारा। ब्रिक्स हमारे पास पांच कंट्रीज का ग्रुप है, Brazil, Russia, India, China and South Africa. तो बेसिकली यहां पर चार कंट्रीज को इन्वाइट किया गया है ताकि वो भी यहां पर गेम्स में पार्टिसिपेट कर सकें और खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो है वो और अच्छे लेवल पर पहुंच जाए। नेक्स्ट हमारे पास Asia's deepest gas field are cluster, तो भाई रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड जो कि हमारे पास नेचुरल गैस और पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स में बहुत बड़े लेवल पे काम करती है, तो इसने ब्रिटिश पेट्रोलियम कंपनी के साथ मिलकर एशिया की डीपेस्ट गैस फील्ड में काम करना शुरू कर दिया है, जो कि कहां पर है? केजी डी सिक्स ब्लॉक। ये केजी क्या है? That is Krishna Godavari basin, ठीक है, in the Bay of Bengal. तो आपने याद रखना स्टूडेंट कि बे ऑफ बंगाल में हमारे पास आपको देखने को मिलेगी एशिया की सबसे डीपेस्ट गैस फील्ड, जिसमें हमारे पास केजी डी सिक्स ब्लॉक है, that is Krishna Godavari basin, okay. और यहां पर एक बड़ी इंटरेस्टिंग डिस्ट्रिक्ट है, दैट इज 24 परगना, जहां पर ये आ, हमारे पास गैस फील्ड निकालना शुरू किया, गैस फील्ड से काम शुरू हुआ 24 परगना। ये वही डिस्ट्रिक्ट है जिसके ऊपर अंग्रेजों को मिलता है टैक्स कलेक्शन का right after the battle of Plassey. तो हिस्ट्री, हिस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू से भी अगर मैं बात करूं तो ये जो एरिया है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग रहा है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहा है। सो ये हमारे पास याद रखिएगा 2000 मीटर, अ, डीप एक ये हमारे पास गैस फील्ड है, गैस रिजर्व है, जो इसको बनाता है deepest offshore gas field in Asia. Okay, so Reliance Industries जो है वो काफी हद तक इस सब में हमारे पास, अ, आगे बढ़ रही है पेट्रोलियम और हमारे पास गैस फील्ड के काम को लेकर। तो बहुत सारी रिफाइनरीज भी भारत में है। आपसे मैं क्वेश्चन पूछ लेता हूं, आप भारत की सबसे बड़ी ऑयल रिफाइनरी कौन सी है भारत की, आप जरा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। Name the largest oil refinery in India, biggest oil refinery, sorry, biggest oil refinery of India. Name the biggest oil refinery of India. Okay, तो that is Jamnagar Gujarat. Do remember that Jamnagar Gujarat हमारे पास सबसे बड़ी ऑयल रिफाइनरी आपको देखने को मिलती है। ओके, नेक्स्ट हमारे पास HLC to commemorate Netaji birth anniversary. हाँ जी, अब ध्यान से सुनिएगा स्टूडेंट, हमारे पास एचएलसी एक हाई लेवल कमेटी बनाई गई है जिसको लीड करेंगे कौन? अमित शाह। पहली बात तो ये याद रखेंगे किसके लिए, to commemorate the one twenty fifth birth anniversary of Netaji Subhash Chandra Bose. Netaji Subhash Chandra Bose की 125वीं बर्थ एनिवर्सरी जो आ रही है उसको लेकर कैसे सेलिब्रेशन की जाएगी, कैसे चीजों को यादगार बनाया जाएगा, एक हाई लेवल कमेटी बनी है जिसको लीड करेंगे अमित शाह। आपको स्टूडेंट मैं बताना चाहूंगा कि 2019 में एक म्यूजियम भी बना था नेताजी सुभाष चंद्र बोस को लेकर रेड फोर्ट दिल्ली में। नेताजी सुभाष चंद्र बोस हमारी आजादी की लड़ाई में एक अहम रोल प्ले करते हैं और ऐसा कहा जाता है इनकी डेथ को लेकर बड़ी कंट्रोवर्सी है। वैसे तो ये कहा जाता है कि जो इनकी डेथ हुई है, जो ऑफिशियल रिकॉर्ड्स हमारे पास बताते हैं कि जो इनकी डेथ हुई थी वो कैसे हुई थी, थर्ड डिग्री बर्न से, मतलब बॉडी जलने से, due to the plane crash in Taiwan. ये याद रखेंगे। <coughs> सॉरी, प्लेन क्रैश कहां हुआ था? ताइवान में, ठीक है। प्लेन क्रैश कहां हुआ था? That is in Taiwan. So उसके बाद ये कहा जाता है, लेकिन नेताजी फेमस क्यों थे? ठीक है, इनकी आजाद हिंद फौज के लिए, ठीक है। नेताजी फेमस क्यों थे? इन्होंने हमारे पास आजाद हिंद फौज को लीड किया था, इन्होंने आजाद हिंद फौज को लीड किया था, ठीक है। सो मेरा क्वेश्चन आप लोगों से ये है कि आजाद हिंद फौज को लीड जरूर किया था, लेकिन इसकी फॉर्मेशन जो की थी वो किसने की थी? हाँ जी, मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि who formed Indian National Army, ठीक है, किसने फॉर्मेशन की थी हमारे पास आईएनए की?
तो याद रखना करेक्ट आंसर है कैप्टन मोहन सिंह। याद रखेंगे करेक्ट आंसर है हमारे पास कैप्टन मोहन सिंह। हमारे पास वो पर्सन थे जो इस आर्मी की फाउंडेशन नींव रखते हैं, ठीक है, और जिसको आगे चलकर लीड कौन करते हैं इस, इस आर्मी को, हमारे पास नेताजी सुभाष चंद्र बोस, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास India first aqua farm call centre. देखिए हमारे पास जितने भी लोग हैं जो हमारे पास बेसिकली मरीन लाइफ को लेकर काम करना चाहते हैं, बेसिकली चाहते हैं कि मरीन प्रोडक्ट्स को लेकर वो काम करे, तो उनकी हेल्प करने के लिए गवर्नमेंट ने क्या किया है, हमारे पास एक पहला कॉल सेंटर एस्टेब्लिश किया है। इसमें मेन रोल रहा है एमपेडा का, that is marine products export development authority, ठीक है। तो इसने हमारे पास पहला कॉल सेंटर बनाया है एक्वा फार्मर्स के लिए एट विजयवाड़ा। तो पहला क्वेश्चन हमारे पास ये हो गया, भारत का पहला एक गवर्नमेंट कॉल सेंटर, ठीक है, फॉर एक्वा फार्मर्स कहां खुला है? विजयवाड़ा, आंध्र प्रदेश में। देखिए आंध्र प्रदेश में ये क्यों खोला गया? क्योंकि आंध्र प्रदेश रिस्पॉन्सिबल है भारत के 60% मरीन प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट के लिए। तो मेनली जो एक्वा फार्मिंग होती है तो काफी हद तक उसमें क्रेडिट देखने को मिलता है किसका? आंध्र प्रदेश का। मैम एम्पेडा हमारे पास वो अथॉरिटी है, वो बॉडी है जो भारत के मरीन प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट को प्रमोट करने के लिए काम करती है, मरीन प्रोडक्ट्स के एक्सपोर्ट को प्रमोट करने के लिए काम करती है, जिसका हेडक्वार्टर कहां है? कोची, केरला में। So do remember where is the headquarter of AMPEDA, that is in Kochi, Kerala. Okay, चलिए अगर हम बात करें over the period of time, हम चाहते हैं कि हमारी फिश प्रोडक्शन जो है वो और ज्यादा बढ़े, ठीक है, जो फिश प्रोडक्शन है या जो हमारे पास ये सी फूड है इसको थोड़ा और अच्छे लेवल पर हम एक्सपोर्ट कर पाए। इसीलिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक स्कीम चलाई है, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। सो पहले तो आप फुल फॉर्म का नाम याद रखेंगे, P double M S Y, that is Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana, to boost the to boost the marine export, ठीक है, जो हमारे पास मरीन एक्सपोर्ट्स हैं उनको बढ़ावा दिया जा सके। चलिए मेरा क्वेश्चन आप लोगों से पूछ पूछ लेता हूं मैं। हाँ जी, अंडर प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, what is the target to what is the target of export, ठीक है, हमारे पास 2024-25 तक हमारे पास how much amount to increase, how much export target to increase export of how much amount by 2024-2025, कितना एक्सपोर्ट करने का टारगेट रखा है हमने 2024-25 तक अंडर प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, अंडर प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। So that is rupees one lakh crore. याद रखेंगे प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना में हमारा बेसिक टारगेट क्या है कि हम एक्वा फार्मिंग को और ज्यादा अच्छे से बढ़ाएं और अल्टीमेटली हम क्या कर सकें, जो एक्सपोर्ट है उसको बढ़ा सकें। और कितना एक्सपोर्ट हो भारत से फिश फिश मार्केट को लेकर, that is around one lakh crore by 2024-2025, ठीक है। सो मेन हमारा ये लक्ष्य ये चल रहा है। ओके, सो ये पॉइंट आप याद रखें। नेक्स्ट हमारे पास इंटरनेशनल गीता महोत्सव। सो इंटरनेशनल गीता महोत्सव जो है हमारे पास वो ऑब्जर्व किया गया कुरुक्षेत्र हरियाणा में। यहां पर स्टूडेंट मैं बताना चाहूंगा, भगवत गीता की जब हम बात करते हैं तो महर्षि वेद व्यास, ठीक है, महर्षि वेद व्यास ने हमारे पास भगवत गीता को लिखा था, ठीक है। और गीता के अंदर बात करें तो there are 18 chapters and 700 verses, ठीक है। इसमें हमारे पास 18 चैप्टर हैं एंड 700 वर्सेस हैं, तो ये चीज आप याद रखिएगा। ऐसा एक चीज और मैं बताना चाहूंगा, तो हर साल ये जो इंटरनेशनल गीता महोत्सव फेस्टिवल है कुरुक्षेत्र में ही ऑब्जर्व किया जाता है। इस साल इनोग्रेशन के लिए किसको बनाया गया था? जयराम ठाकुर, जो कि चीफ मिनिस्टर है हिमाचल प्रदेश के। यहां पर क्या खास बात रहेगी, 55,000 school students will collectively recite 19 verses from the Bhagavad Gita. तो 55,000 बच्चे 19 वर्सेस को यहां पर रिसाइट करेंगे भगवत गीता। तो कुरुक्षेत्र वही स्थान है जहां पर आ, हमारे पास भगवान कृष्ण जी ने, ठीक है, अर्जुन को गीता का उपदेश दिया था, ऐसा माना जाता है। तो वो चीजें आप कहीं ना कहीं याद रखेंगे। चलिए एक क्वेश्चन मैं आपसे यहाँ पे पूछना चाहूंगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए जल्दी से कि who translated Bhagavad Gita into English, name the person who first translated Bhagavad Gita into English. Bhagavad Gita को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का जो क्रेडिट है वो किसको जाता है? ओके, तो ये स्टूडेंट हमारे पास किसने किया था? That is done by Charles Wilkins, ठीक है। चार्ल्स विल्किंस वो पर्सन थे स्टूडेंट जिन्होंने भगवत गीता का ट्रांसलेशन किया, ठीक है, अनुवाद किया फ्रॉम संस्कृत टू इंग्लिश, ठीक है, संस्कृत से इंग्लिश में अनुवाद किया। और इन्होंने भारत के कल्चर को समझने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना में भी मदद की, that is known to be Asiatic Society, ठीक है। एशियाटिक सोसाइटी की फॉर्मेशन में भी हेल्प की हमारे पास किसने? चार्ल्स विल्किंस ने। तो ये चीज आप कहीं ना कहीं याद रखेंगे। ओके, नेक्स्ट न्यूज की तरफ चलते हैं स्टूडेंट। नेक्स्ट न्यूज हमारे पास Legion of Merit to Prime Minister Modi. देखिए यहां पर यूएस के जो प्रेसिडेंट है डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने फैसला किया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा, that is Legion of Merit, ठीक है, जिसको बोला जाता है degree chief commander to Prime Minister Narendra Modi. क्यों? क्योंकि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इंडिया और यूएस स्ट्रेटेजिक रिलेशन को स्ट्रेंथन करने में मदद की। ये अवार्ड सिर्फ प्राइम मिनिस्टर मोदी को नहीं, उनके साथ दो लोगों को और दिया जा रहा है, वो है स्कॉट मॉरिसन जो कि प्राइम मिनिस्टर ऑस्ट्रेलिया के, और हमारे पास शिंजो एबे जो कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं जापान के। अब ये इन तीन लोगों को अवार्ड क्यों दिया गया? देखिए कोविड के दौरान हमारे पास चार कंट्रीज एक साथ आई और वो चार कंट्रीज थी US, India, Australia and Japan, और एक ग्रुप बना क्वाड ग्रुप जिसने मालाबार एक्सरसाइज भी परफॉर्म की थी। अगर आपको याद हो, इन चार कंट्रीज ने मिलकर रिसेंटली मालाबार एक्सरसाइज भी परफॉर्म की थी। तो ये जो कंट्रीज हैं ये एक ब्लॉक बना रहे हैं, ग्रुप बना रहे हैं, किसके खिलाफ? कहीं ना कहीं चाइना की जो बढ़ती हुई इन्फ्लुएंस है उसको रोकने के लिए। तो इसी वजह से डोनाल्ड ट्रंप ने यहां पर इन तीन देश के लीडर्स को अवार्ड देने का फैसला किया है। इंडिया की तरफ से ये अवार्ड जो है वो किसने रिसीव किया? तरनजीत सिंह संधू ने, जो कि इंडियन एम्बेसडर हैं यूनाइटेड स्टेट्स में, इंडियन एम्बेसडर हैं यूनाइटेड स्टेट्स में। तो ये चीज आप याद रखिएगा। चलिए आपसे मैं क्वेश्चन पूछ लेता हूं, बहुत सिंपल सा। यहां पर जैसा कि लिखा हुआ है कि Shinzo Abe is the former prime minister of Japan, who is the current prime minister of Japan? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रहा हूं, जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिए। Name the current prime minister of Japan.
ओके, सो याद रखिएगा student, who is the current prime minister of Japan? Yoshihide Suga, ठीक है, नाम याद रखिएगा, सिंपल सा नाम है, मतलब कि basically Yoshihide Suga. Okay, so he is the current prime minister of Japan. चलिए जी आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारे पास India record 60% rise in leopard population. एक अच्छी न्यूज खैर इंडिया की तरफ से कि हमारे पास minister of environment forest and climate change, जो कि कौन है, प्रकाश जावड़ेकर, उन्होंने एक रिपोर्ट रिलीज की status of leopards in India 2018, ठीक है। सो इनकी जो पॉपुलेशन है वो कहीं बढ़ती हुई दिखाई दी, 60% राइज हुआ है। और पेपर पॉइंट से याद रखना, सबसे ज्यादा लेपर्ड पॉपुलेशन आपको कहां देखने को मिलेगी, मध्य प्रदेश में। और भारत में टोटल लेपर्ड पॉपुलेशन है 12,852। अगर आप इसको टाइगर के कंपैरेटिवली देखेंगे तो टाइगर की पॉपुलेशन इससे कम है ऑल्दो, लेकिन आने वाले टाइम में हमें टाइगर की पॉपुलेशन में भी बढ़त देखने को मिलेगी, ठीक है, जिस तरह से हम काम कर रहे हैं। तो टाइगर भी मैक्सिमम आपको कहां देखने को मिलेंगे, मध्य प्रदेश में, ठीक है। मैक्सिमम नंबर ऑफ लेपर्ड्स भी आपको देखने को मिलेंगे मध्य प्रदेश में, और मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइगर्स भी आपको कहां देखने को मिलेंगे, मध्य प्रदेश में। Even Madhya Pradesh is also known as tiger state of India. जी हां, याद रखेंगे, Madhya Pradesh is also known as tiger state of India, क्योंकि यहां पर बहुत सारे टाइगर्स आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। चलिए मैं आपसे क्वेश्चन पूछ लेता हूं। अभी रिसेंटली मध्य प्रदेश से रिलेटेड क्वेश्चन पूछूंगा। मध्य प्रदेश का एक national park, Kuno national park, अभी न्यूज में था, क्योंकि क्या कहा गया कि हमारे पास अफ्रीका से एक स्पीसीज को यहां लाकर फिर से बसाया जाएगा। हाँ जी, तो कौन सी उस नेम द अफ्रीकन स्पीसीज जिसको हमारे पास यहां पर कूनो नेशनल पार्क में फिर से रिहेबिलिटेट किया जाएगा। जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, which animal is going to be introduced from Africa to the Kuno National Park. News में था हमारे पास अभी। Which animal is going to be introduced from Africa to Kuno National Park? So the correct answer is cheetah. जी हाँ, याद रखेंगे, करेक्ट आंसर है हमारे पास चीता। देखिए, भारत में चीता भी हुआ करते थे, लेकिन अंग्रेजों के टाइम पर बहुत बड़े लेवल पर हंटिंग हुई, तो फाइनली अब भारत में कोई चीता नहीं है। 1970 के दशक में भारत में चीतास की जो पॉपुलेशन थी वो खत्म हो चुकी है, एक्सटिंक्ट हो चुकी है। तो अफ्रीका से फिर से चीतास को लाया जाएगा और भारत में बसाया जाएगा। तो अफ्रीका में टाइगर्स भी हैं, लेपर्ड्स भी हैं, लेकिन चीतास नहीं है। तो चीतास को भी फिर से इंट्रोड्यूस करने की बात चल रही है। तो ये आप याद रखिएगा, सुप्रीम कोर्ट से इसके लिए अप्रूवल मिल चुका है। आपको मैं ये भी बता दूं, नेक्स्ट हमारे पास बुक आई है द लाइट ऑफ एशिया। ये बुक हमारे पास लिखी है फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर जयराम रमेश ने, ठीक है। The light of Asia, the poem of defined the Buddha, ठीक है, the poem that define the Buddha. तो कहीं ना कहीं ये बुद्धिज्म से रिलेटेड है, तो जयराम रमेश की बुक है, तो सीधा सीधा याद रखिएगा। अगर पेपर में क्वेश्चन आ गया लाइट ऑफ एशिया बुक किसने लिखी है, तो जयराम रमेश। लेकिन जब मैं बुद्धिज्म की बात करता हूं तो एक क्वेश्चन मैं पूछना चाहूंगा जो यूपीएससी में पूछा गया था। यूपीएससी में कहा, क्या कहा गया है कि according to the Buddhist tradition, Buddhist tradition के अकॉर्डिंग जो गौतम बुद्ध हैं, जो महात्मा बुद्ध हैं, वो फिर से धरती पर अवतार लेंगे, फिर से धरती पर जन्म लेंगे। उस अवतार का नाम क्या है? बुद्धिस्ट ट्रेडिशन के अकॉर्डिंग उस अवतार का नाम क्या इन्होंने रखा हुआ है? जल्दी से आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। Who will appear on earth in the future according to Buddhist tradition? Who will appear on earth in future according to Buddhist tradition? So correct answer है स्टूडेंट मैत्रेय। याद रखेंगे, करेक्ट आंसर है हमारे पास मैत्रेय। ओके, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारे पास नेशनल फार्मर्स डे और किसान दिवस 2020। तो भाई इस बार का तो किसान दिवस काफी ज्यादा न्यूज में रहा, क्योंकि किसान अभी धरने पर बैठे हैं और देश में किसान डे सेलिब्रेट किया गया। तो आपको पता होना चाहिए स्टूडेंट, हमारे पास नेशनल फार्मर डे और किसान दिवस ऑब्जर्व किया जाता है ट्वेंटी थर्ड ऑफ दिसंबर को। Why twenty third of December? Because इस दिन बर्थडे होता है हमारे फॉर्मर पीएम का, प्राइम मिनिस्टर का, चौधरी चरण सिंह, जो देश के पांचवें प्रधानमंत्री थे, ठीक है, और जो एक छोटे से समय के लिए देश के प्रधानमंत्री रहे, लेकिन उस समय प्रधानमंत्री रहते हुए इन्होंने किसानों के हित में कई बड़े बड़े डिसीजन लिए और किसानों की जो दशा थी देश में वो बदलने की काफी हद तक कोशिश की। इसी वजह से इनके बर्थडे को ऑब्जर्व किया जाता है एज, हाँ जी, नेशनल फार्मर्स डे और किसान दिवस। और इवन जो इनकी समाधि है, जो दिल्ली में इनकी समाधि है, उसको किसान घाट के नाम से जाना जाता है, ठीक है। जो दिल्ली में इनकी समाधि है उसको किसान घाट, जैसे आपने सुना होगा Rajghat is subjected to Mahatma Gandhi, Kisan Ghat is subjected to, हाँ जी, चौधरी चरण सिंह। ओके, चलिए आपसे मैं क्वेश्चन पूछ लेता हूं, आप मुझे स्टूडेंट कमेंट करके बताइए कमेंट सेक्शन में, विजय घाट मेमोरियल, विजय घाट मेमोरियल हमारे पास कौन से फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर की याद में बना है? हाँ जी, जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि विजय घाट मेमोरियल हमारे पास कौन से प्राइम मिनिस्टर की याद में बना हुआ है। सो याद रखिएगा स्टूडेंट, विजय घाट जो है वो हमारे पास उस प्राइम मिनिस्टर की याद में बना हुआ है जिसको सबसे ज्यादा प्यार देश में मिला और जिसकी, जिसको देश की जनता ने सबसे ज्यादा प्यार किया, वो कौन थे? लाल बहादुर शास्त्री, ठीक है, लाल बहादुर शास्त्री जी की जो समाधि है दिल्ली में, उसको विजय घाट के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट हमारे पास high power electric locomotive indigenously manufactured. So देखिए स्टूडेंट, एक खुशी की बात कि भारत विश्व का छठा ऐसा देश बन गया है जो high power electric locomotive, locomotive का मतलब क्या होता है, जो ट्रेन के इंजन होते हैं उनको खुद मैन्युफैक्चर करने की कैपेबिलिटी पर पहुंच चुका है। तो एक्चुअली क्या हुआ था, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने हमारे पास एल्स्टॉम, जो कि एक फ्रांस की कंपनी है, उसके साथ एक एग्रीमेंट साइन किया था, ठीक है। और इस एग्रीमेंट के तहत हमारे पास एक मेन इंपॉर्टेंट फैक्ट्री एस्टेब्लिश हुई थी, Madhepura electric loco factory in Bihar. तो ये भी आप याद रखेंगे, माधेपुरा लोकोमोटिव फैक्ट्री कहां है हमारे पास, बिहार में। तो रेलवेज के अंदर काफी सारे चेंजेस देखने को मिल रहे हैं over the period of time. India के अलावा रशिया, चाइना, जर्मनी और स्वीडन ऐसी कंट्रीज हैं जो हाई पावर इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव बना सकती हैं। इसके अलावा एक फ्रांस तो कंट्री है ही है। तो अब इंडिया भी क्या कर रहा है, हाई पावर इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव बना रहा है। इससे क्या होगा, कहीं ना कहीं जो डीजल पावर्ड इंजन है हमारे पास उनको हम रिप्लेस कर पाएंगे, जो डीजल पावर इंजन है उनको कहीं ना कहीं रिप्लेस कर पाएंगे। अगर हम याद करें इंडियन रेलवेज के बारे में, तो इंडियन रेलवेज को लॉर्ड डलहौजी ने भारत में पहली बार इंट्रोड्यूस कराया था, उसके समय पर इंट्रोड्यूस हुई थी। और यहां पर एक पॉइंट और याद रखिएगा कि राइट नाउ इंडियन रेलवेज के सीईओ कौन है, विनोद कुमार यादव, ठीक है, विनोद कुमार यादव करंट सीईओ हैं इंडियन रेलवेज के। चलिए आपसे मैं क्वेश्चन पूछ लेता हूं स्टूडेंट, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा, डीजल लोकोमोटिव्स बनाने के लिए हमने बा, मैंने बात की ना कि डीजल इंजन को चेंज कर दिया जाएगा इलेक्ट्रिक इंजन से, लेकिन भारत में डीजल लोकोमोटिव वर्क्स कहां पर स्थित है? डीजल लोकोमोटिव वर्क्स जहां पर डीजल इंजन बनते हैं वो कहां पर स्थित है? जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। Diesel locomotive works situated at which place in India? तो डीजल लोकोमोटिव आपको देखने को मिलेगा, डीजल लोकोमोटिव वर्क्स आपको देखने को मिलेगा वाराणसी में, ठीक है। डीजल लोकोमोटिव वर्क्स आपको कहां देखने को मिलेगा? वाराणसी, उत्तर प्रदेश, ठीक है, वाराणसी उत्तर प्रदेश में। चलिए जी आगे चलते हैं हमारे पास नेक्स्ट न्यूज की तरफ। सो नेक्स्ट हमारे पास फायर फ्लाई बर्ड डाइवर्टर। तो यहां पर याद रखिएगा student, fire fly bird diverters एक प्रोग्राम चलाया गया है, ठीक है, यूनिक इनिशिएटिव है ministry of environment forest and climate change का और वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन सोसाइटी का, to reduce the mortality of great Indian bustard. ये स्टूडेंट हमारे पास एक पक्षी है भारत का। एक्चुअली क्या होता है कि ये जो हमारे पास हाई टेंशन वायर होती है, जो इलेक्ट्रिसिटी की तारें होती हैं, सिंपल सरल शब्दों में कहूं तो इलेक्ट्रिसिटी की जो तारें होती हैं, ठीक है, जब वो एक जगह से दूसरी जगह हमारे पास कुछ इस तरह से, तो इनमें क्या होता है कि जो बर्ड्स होते हैं वो कहीं ना कहीं टकरा जाते हैं। तो अब इनके ऊपर फायर फ्लाई बर्ड डाइवर्टर्स लगाए जाएंगे, मतलब कि कुछ इस तरह से डाइवर्टर्स लगाए जाएंगे, जिससे क्या होगा कि जो बर्ड्स हैं वो इनको रात को भी और दिन को भी दूर से देखकर ही पता चल जाएगा कि आगे ट्रांसमिशन लाइन है, ताकि वो इससे बच सकें। तो यहां पर आपको बता दूं कि जो ये ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज है, मतलब कि विलुप्त होने के कगार पे कहीं ना कहीं ये हमारे पास है। और ये किसने बताया है? आईयूसीएन ने। ठीक है, याद रखिएगा कोई भी स्पीसीज एंडेंजर्ड हो है या नहीं, ये कौन बताता है हमारे पास? IUCN, International Union for Conservation of Nature and Natural Resources. तो ये रहा हमारे पास ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, ठीक है, जिसकी तादाद जो पॉपुलेशन है लगातार कम होती जा रही है। तो यहां पर ट्रांसमिशन लाइन से बचाने के लिए आपको याद रखना है फायरफ्लाई बर्ड डाइवर्टर्स नाम का एक यूनिक प्रोग्राम भारत में पहली बार ऐसा कोई प्रोग्राम शुरू हुआ है। तो आपने याद रखना है कौन से बर्ड को बचाने के लिए, that is to protect great Indian bustard, that is to protect great Indian bustard. Next हमारे पास army variant of MR SAM, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज, इंपॉर्टेंट न्यूज में से एक। सो इंडिया और इसराइल ने मिलकर एक मिसाइल डेवलप की है, that is MR SAM, that is medium range surface to air missile. ठीक है, तो यहां पर याद रखना जॉइंटली डेवलप की है डीआरडीओ और इसराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज ने। डेवलप डीआरडीओ ने की है, लेकिन इसकी मैन्युफैक्चरिंग कौन करेगा? भारत डायनामिक्स लिमिटेड, एक और गवर्नमेंट कंपनी बीडीएल के नाम से। इसकी जो स्ट्राइक रेंज रहेगी 100 किलोमीटर तक ये मार्क कर सकती है और इसकी स्पीड रहेगी मैक 2, इसकी स्पीड रहेगी मैक 2। सुपरसोनिक मिसाइल है, यानी कि बेसिकली एमआर सैम। तो पेपर पॉइंट से याद रखेगा एमआर सैम इंडिया ने कौन सी कंट्री के साथ मिलकर डेवलप किया है, so that is jointly developed with Israel. Israel से स्टूडेंट्स इंडिया को डिफेंस के बहुत सारे इक्विपमेंट्स प्राप्त होते हैं, जैसे सबसे इंपॉर्टेंट उसमें से एक है फाल्कन अवैक्स। आपको मैं बता दूं फाल्कन अवैक्स क्या है, airborne early warning and control system. AWACS क्या होता है कि दुश्मन के जहाज और मिसाइल जो भारत की तरफ बढ़ रहे होंगे वो पहले ही उन्हें बता देगा। तो आपने याद रखना है फाल्कन अवैक्स इंडिया ने कहां से ऑर्डर किए हैं, कहां से परचेस किए हैं, that is again from Israel. आपको मैं एक और चीज बताना चाहूंगा कि अभी रिसेंटली हमारे पास जो बालाकोट एयर स्ट्राइक हुई थी, बालाकोट एयर स्ट्राइक में इंडिया ने स्पाइस 2000 बॉम्ब का यूज किया था। बालाकोट एयर स्ट्राइक में स्पाइस 2000 बॉम्ब का यूज किया था, तो ये भी हमने इसराइल से खरीदा हुआ है। इसके अलावा हमारे पास जो एक और हमारे पास बड़ी इंपॉर्टेंट मिसाइल है, दैट इज बरैक 8, ये भी हमने इसराइल के साथ मिलकर डेवलप किया और बहुत सारे प्रोजेक्ट्स के ऊपर इसराइल हमारी हेल्प करता है, स्पेशली डिफेंस सेक्टर में बहुत बड़ा एक सहायक है हमारा इसराइल। चलिए आपसे मैं क्वेश्चन पूछना चाहूंगा, अभी इसराइल से इंडिया ने ऑर्डर किया था एक एंटी ड्रोन इक्विपमेंट जिसको हम एक गन के ऊपर फिट कर सकते हैं। तो मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि name the rifle mounted anti drone system that that recently Indian Navy ordered from Israel. हाँ जी, name the rifle mounted, rifle के ऊपर लगने वाला एक एंटी ड्रोन सिस्टम जो कि इंडिया ने, इंडियन नेवी ने इसराइल से ऑर्डर किया, उसका जल्दी से नाम आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। तो याद रखिएगा स्टूडेंट, उसका नाम है स्मैश 2000। जी हाँ, याद रखेंगे, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। स्मैश 2000 एक एंटी ड्रोन सिस्टम है जिसको आप अपनी नॉर्मल राइफल के ऊपर लगा सकते हो और फिर ड्रोन को शूट कर सकते हो। ड्रोन का मतलब जो दुश्मन के द्वारा हमारे पास अनमैंड एरियल व्हीकल्स हैं उनको डिस्ट्रॉय कर सकते हो बेसिकली।
नेक्स्ट हमारे पास बुक ऑन कोविड नाइनटीन, सभ्यता से संकट और समाधान, सभ्यता संकट का समाधान। सो ये हमारे पास बुक किसने लिखी है? कैलाश सत्यार्थी, नोबल लॉरिएट हैं, नोबल प्राइज विनर है इंडिया की तरफ से। और याद रखना ये इनकी जो बुक है वो अपने आप में एक इंपॉर्टेंट बुक होगी, तो इसलिए पेपर में क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी रहेगी। बुक को रिलीज किया former chief justice of India Deepak Mishra और राज्यसभा के जो डेप्यूटी चेयरमैन है उनका नाम आप याद रखेंगे हरिवंश नारायण सिंह, राज्यसभा के डेप्यूटी चेयरमैन। राज्यसभा के चेयरमैन कौन होते हैं? वो होते हैं वाइस प्रेसिडेंट, जो कि कौन है? एम वेंकैया नायडू। राज्यसभा के चेयरमैन कौन है? एम वेंकैया नायडू। एक छोटा सा पॉइंट स्टूडेंट और मैं बताना चाहूंगा, कैलाश सत्यार्थी फेमस क्यों है? क्योंकि एक एनजीओ चलाते हैं। इनकी एनजीओ का नाम याद रखें कैलाश कैलाश सत्यार्थी की, उस एनजीओ का नाम है बचपन बचाओ आंदोलन। जी हाँ, do remember the name of the NGO, Bachpan Bachao Andolan, जिसके थ्रू इन्होंने हजारों लाखों बच्चों को चाइल्ड स्लेवरी से मुक्त कराया है, ठीक है, और उनको पढ़ने लिखने में काम में लगाया है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास नेशनल कंज्यूमर डे 2020। तो national consumer day right day observe किया गया ट्वेंटी फोर्थ ऑफ December को। क्यों? क्योंकि हमारे पास इसी दिन कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 हमारे पास कहीं ना कहीं पास हुआ था, प्रेसिडेंट का उसको एक्सेंट मिला था। तो यहां पर आप थीम भी याद रखिएगा, new feature of consumer protection act 2019, ठीक है। थीम क्या रही? New feature of consumer protection act 2019, ये 2020 की थीम है, थीम याद रखिएगा। देखिए ये तो हुआ national consumer right protection day. अगर पेपर में कहीं क्वेश्चन आ गया वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे, अगर पेपर में क्वेश्चन आ गया वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे का, तो आपने याद रखना है ये हमारे पास कब ऑब्जर्व किया जाता है world consumer right day? So that is on fifteenth of March, 15 मार्च को ऑब्जर्व किया जाता है, ठीक है, ये चीज आप याद रखिएगा। चलिए आपसे मैं एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछ लेता हूं। अभी हमने बात की कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 की। मेरा क्वेश्चन आप लोगों से है, how many rights does a consumer have under consumer protection act? Consumer को कितने राइट्स मिलते हैं under the consumer protection act? जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, how many rights does a consumer have under the consumer protection act? तो याद रखना, under the consumer protection act a consumer got how many rights? Six rights, छह राइट्स मिलते हैं, ठीक है। चलिए जी, नेक्स्ट हमारे पास इंडियाज न्यू रैमसर साइट, बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज में से एक। देखिए हमारे पास तसोकर वेटलैंड, तसोकर वेटलैंड हमारे पास जो है ये हमारे पास कहां है? लद्दाख में। इसको एडिट किया गया है to the list of Ramsar sites. Ramsar sites होती क्या हैं? जो हमारे पास वेटलैंड्स होते हैं, ठीक है, पानी के स्रोत बेसिकली आप सिंपल हिंदी में कह सकते हैं, फॉर इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस, ठीक है, वेटलैंड्स ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस, उनको रैमसर साइट डिक्लेयर किया जाता है। भारत में कुल 42 रैमसर साइट्स हैं और लद्दाख में कितनी है? दो। भारत में कुल 42 रैमसर साइट है और लद्दाख में कितनी है? दो। तसोकर वेटलैंड जो है वो हमारे पास अगर हम बात करें पूरे विश्व में हमारे पास दो हज़ार चार सौ तरतालीस रैमसर साइट्स है। अब तसोकर की बात करें तो इसके अंदर दो प्रिंसिपल वाटर बॉडीज हैं, एक तो है स्टार्ट सपक तसो, एक फ्रेश वाटर लेक है, और तसोकर ये हाइपर सलाइन लेक है। तो पेपर में आपसे मैं ये भी पूछ सकता हूं कि स्टार तपक सो ये लेक हमारे पास कौन से यूनियन टेरिटरी स्टेट में, तो अगेन लद्दाख, और तसोकर ये हमारे पास कहां पे है, दैट इज अगेन लद्दाख। तो ये आप मैप में कुछ लोकेशन देख सकते हैं। देखिए स्टूडेंट, ये हमारे पास तसोकर, ये यहां पर आपको देखने को मिलेगा, ये जो एरिया है दैट इज तसोकर, और यहां पर आपको देखने को मिलेगी पेंगोंग तसो, ये वो एरिया है जहां पर इंडिया और चाइना की भिड़ंत आपको देखने को मिलती है। ये ये वाला जो एरिया है पेंगोंग तसो, ये फिंगर वाला एरिया जहां पर आपको भिड़ंत देखने को मिलती है इंडिया और चाइना के बीच में, ठीक है। सो ये चीज आप याद रखिएगा। चलिए जी, नेक्स्ट हमारे पास coordinating meet coordination meeting between BSF and BGB. तो that is BSF means border security force and BGB means border guard Bangladesh. So इन दोनों के बीच में हमारे पास एक पांच दिनों की डायरेक्टर जनरल लेवल की एक मीटिंग हुई थी। इंडिया की तरफ से बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल ने यहां पर पार्टिसिपेट किया था। बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल कौन है? राकेश अस्थाना। सो बीएसएफ हमारे पास पाकिस्तान बॉर्डर की प्रोटेक्शन भी करती है in Rajasthan and other areas, और बांग्लादेश बॉर्डर को भी प्रोटेक्ट करने का काम करती है। ओके, बांग्लादेश की जब मैं बात करूं, आपने स्टूडेंट याद रखना है, बांग्लादेश के साथ हमने डिस्प्यूट सेटल करने के लिए, अपना झगड़ा सेटल करने के लिए 2015 में किया था लैंड बॉर्डर एग्रीमेंट, ठीक है, land border agreement with Bangladesh. उसके लिए हुई थी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में हंड्रेड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। याद रखिएगा, बांग्लादेश के साथ हमने लैंड डिस्प्यूट हैंडल करने के लिए एक समझौता किया था जिसको बोलते हैं लैंड बॉर्डर एग्रीमेंट, ठीक है। और इसी लैंड बॉर्डर एग्रीमेंट के तहत हमें देखने को मिली थी हंड्रेड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। तो ये चीज स्टूडेंट आपके दिमाग में हमेशा क्लियर रहनी चाहिए। और बांग्लादेश को आजाद कराने में भी भारत ने एक अहम योगदान दिया था। 1971 में जो पाकिस्तान के साथ लड़ाई हुई थी, तो उस लड़ाई में इंडिया का रोल अहम रहा था और इसी वजह से इंडिया की हेल्प की वजह से ही बांग्लादेश कंट्री के रूप में एग्जिस्ट कर पाया था। तो मेरा क्वेश्चन आपसे यह है कि बांग्लादेश अपना इंडिपेंडेंस डे कब सेलिब्रेट करता है? बांग्लादेश अपना इंडिपेंडेंस डे कब ऑब्जर्व करता है? जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिए। When Bangladesh observe its Independence Day? Okay, याद रखेंगे student, Bangladesh observe its Independence Day. Simple सा क्वेश्चन है, देखिए कोई ज्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन हमारे पास नहीं है। तो 26 मार्च को हमारे पास ऑब्जर्व करता है बांग्लादेश अपना इंडिपेंडेंस डे, ठीक है। Twenty six of March Bangladesh observe its Independence Day. Okay, चलिए जी आगे चलते हैं।
इंडियाज लार्जेस्ट हॉकी स्टेडियम, तो भाई ओडिशा के चीफ मिनिस्टर है नवीन पटनायक, उन्होंने अनाउंसमेंट कर दी है कि इंडिया का लार्जेस्ट हॉकी स्टेडियम राउरकेला में बनेगा, ठीक है, जिसकी सीटिंग कैपेसिटी होगी 20,000। और ये क्यों बन रहा है? क्योंकि आपको बताना चाहिए कि 2023 का जो मेंस हॉकी वर्ल्ड कप है वो ओडिशा में होना तय है। तो याद रखना एफआईएच हमारे पास जो हॉकी की रेगुलेटरी बॉडी है, ठीक है, इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन, तो इसने डिसाइड किया था कि हमारे पास 2023 का जो हॉकी विश्व कप है वो हमारे पास ओडिशा इंडिया में होगा, तो उसी को लेकर एक बहुत बड़ा स्टेडियम बनाया जा रहा है। ये कहां पर बनेगा? Biju Patnaik university technology campus, जो कि हमारे पास राउरकेला सिटी में है। एक छोटा सा पॉइंट और बताना चाहूंगा एफआईएच के बारे में। जब मैं बात करता हूं, एफआईएच का हेडक्वार्टर कहां है? लोसैन स्विट्जरलैंड में। It is a headquarter of FIH, Lausanne Switzerland, ठीक है। और अभी एफआईएच ने अपनी 2020 एंडिंग रैंकिंग डिक्लेयर की थी, उसमें इंडियन हॉकी टीम का रैंक रहा था फोर्थ, और टॉप किसने किया था? नीदरलैंड ने। एफआईएच की जो रैंकिंग आई थी उसमें इंडिया चौथे नंबर पर रहा था मेंस हॉकी रैंकिंग में, मेंस हॉकी टीम रैंकिंग में, और नीदरलैंड रहा था टॉप पे, ठीक है। चलिए आपसे मैं अगर बात करूं तो ये विश्व का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम, एक तरह से इंडिया का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम बन रहा है, सॉरी, लेकिन विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम भी भारत में है, जिसका नाम है Sardar Patel cricket stadium. In terms of seating capacity विश्व का सबसे बड़ा hockey foot sorry cricket stadium Bharat में है, that is Sardar Patel stadium. आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए ये भारत के किस शहर में आपको देखने को मिलेगा। सरदार पटेल स्टेडियम जो विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है, भारत के किस शहर में आपको देखने को मिलेगा? ओके, ये आपको देखने को मिलेगा स्टूडेंट अहमदाबाद में। जी हाँ, याद रखेंगे ये आपको कहां देखने को मिलेगा? अहमदाबाद में। ओके, सो अहमदाबाद गुजरात में आपको देखने को मिलेगा सरदार पटेल स्टेडियम, जो विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है। ओके, नेक्स्ट हमारे पास RBI cancel the licence of Subhadra local area bank. Subhadra local area bank जो कोल्हापुर महाराष्ट्र में है, उसका लाइसेंस कैंसिल कर दिया है आरबीआई ने। अब से बैंक काम नहीं कर पाएगा। किसका यूज करके? Section 22 of the banking regulation act 1949। Act याद रखेंगे, एक्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए आरबीआई बैंकिंग सेक्टर को भारत में रेगुलेट करता है, जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। गवर्नर है शक्तिकांता दास। रिसेंटली आरबीआई ने सीकेपी, हमारे पास अभी एक कोऑपरेटिव बैंक का लाइसेंस भी कैंसिल किया था, that is CKP cooperative bank. ये भी याद रखेंगे, सीकेपी कोऑपरेटिव बैंक का लाइसेंस कैंसिल कर दिया था आरबीआई ने। और अगर किसी बैंक का लाइसेंस कैंसिल होता है तो उसमें जो लोगों की जमा धनराशि है उसका क्या होता है? तो आपको बता दूं कि उसके लिए एक बॉडी काम करती है डीआईसीजीसी। ये हमने पिछले लेक्चर्स में भी बात की है इसके बारे में, deposit insurance and credit guarantee corporation. ये आरबीआई की ही एक सब्सिडरी है। मैं फिर से रिपीट करता हूं, deposit insurance and credit guarantee corporation. तो आपका बैंक में पांच लाख तक का रुपया सेफ रहता है, ये पांच लाख रुपए तक का इंश्योरेंस प्रोवाइड करती है डीआईसीजीसी। ये भी आपने याद रखना है कितने लाख रुपए तक का इंश्योरेंस हमारे पास मिलता है।
चलिए आपसे मैं क्वेश्चन पूछ लेता हूं, ये जो सीकेपी कोऑपरेटिव बैंक का लाइसेंस कैंसिल हुआ था वो कैंसिल हुआ था क्योंकि उसने सीएआर को मैनेज नहीं किया था, क्योंकि उसने सीएआर को मैनेज नहीं किया था। तो व्हाट इज सीएआर? जरा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि बैंकिंग की टर्म्स में हम सीएआर को कैसे समझते हैं, सीएआर की फुल फॉर्म क्या है इन टर्म्स ऑफ बैंकिंग। जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, in terms of banking what is the full form of CAR. Okay, that is capital adequacy ratio, ठीक है, याद रखिएगा capital adequacy ratio, okay, that is known to be CAR. Next is Swachhata Abhiyan mobile app. देखिए यहां पर क्या है, स्वच्छता मोबाइल एप्लीकेशन हमारे पास लॉन्च हुई है, जिसमें हमारे पास जियो टैगिंग होगी, जहां पर भी मैनुअल स्कावेंजिंग होगी। मैनुअल स्कावेंजिंग देखिए हमारे भारत में अभी भी क्या होता है कि कुछ लोगों को गटर में उतर गटर साफ करनी पड़ती है, इसको हम बोलते हैं मैनुअल स्कावेंजिंग इन सैनिटरी लेटरिन। तो इनके बारे में अगर आपको कहीं भी कोई प्रॉब्लम दिखाई देती है कि कोई पर्सन से ये सब काम करा रहा है, तो आप मोबाइल एप्लीकेशन स्वच्छता अभियान में इस चीज की रिपोर्ट कर सकते हैं। तो इसको हमारे पास लॉन्च किया है ministry of social justice and empowerment ने। तो आपने ये भी याद रखना है कि स्वच्छता अभियान वाली जो ऐप है वो कौन से मंत्रालय ने लॉन्च किया है, so that is by ministry of social justice and empowerment, ताकि मैनुअल स्कावेंजिंग को भारत में खत्म किया जा सके। आपको स्टूडेंट पता होना चाहिए कि उन्नीस सौ तिरानवे से दो हज़ार उन्नीस तक लेकर आठ सौ चौदह लोग ऐसे हैं जिनकी डेथ हो चुकी है ये गटर साफ करते हुए, क्योंकि इसमें एक जहरीली गैस बनती है जिससे इनकी डेथ हो जाती है। और बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो सिक्सटी एज तक तो पहुंच ही नहीं पाते। तो अल्टीमेटली उस सबको रोकने के लिए हमारे पास ये ऐप आई है। आप ये याद रखेंगे कि स्वच्छता अभियान का मेन ऐप का ऑब्जेक्टिव क्या है, मैनुअल स्कावेंजिंग को रोकना। और ये ऐप किसने लॉन्च किया, कौन से मंत्रालय ने, under the ministry of social justice and empowerment. Okay, last news for the day student, national good governance day observe किया गया पच्चीस दिसंबर को। पच्चीस दिसंबर को हमने ऑब्जर्व किया नेशनल गुड गवर्नेंस डे, किस लिए? ताकि लोगों में अंदर अवेयरनेस फैलाई जा सके, ठीक है। और ये होता है बर्थडे ऑफ अटल बिहारी वाजपेयी जी, ठीक है, जो कि इंडिया के ग्रेट प्राइम मिनिस्टर थे, इनको भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया। और इसी दिन हमारे पास प्रधानमंत्री मोदी ने जो किसान के अकाउंट है उनके अंदर दो दो हजार रुपए ट्रांसफर किए under the PM Kisan scheme. तो पीएम किसान स्कीम की फुल फॉर्म क्या है? प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना। आपको पता होना चाहिए इस स्कीम के तहत गवर्नमेंट छह हजार रुपए प्रोवाइड करती है। कितना पैसा प्रोवाइड करती है? छह हजार रुपए। दो दो हजार रुपए दिए जाते हैं साल में तीन बार, ठीक है। टोटल कितना? छह हजार। अभी कितना ट्रांसफर हुआ है? अभी ट्रांसफर हुआ है दो हजार। और कितने फार्मर्स के अकाउंट में हमारे पास, आपको बता दूं, नौ करोड़ फार्मर्स के अकाउंट में दो दो हजार रुपए ट्रांसफर किए गए हैं, यानी टोटल एटीन थाउजेंड करोड़। ओके, अब मैं वापस आ जाता हूं Atal Bihari Vajpayee. See, so he is the great prime minister India ever had, ठीक है, one of the greatest prime minister of India, जिनका जन्म हुआ था ग्वालियर में। कहां जन्म हुआ था हमारे पास? ग्वालियर में। और पहले ऐसे राष्ट्रपति थे भारत के, पहले ऐसे पर्सन थे जिन्होंने 1977 में, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, 1997 में 1977 में यूएन को हिंदी में संबोधित किया था, यूएन में अपनी स्पीच दी थी हिंदी में। He is the first person, विश्व के ऐसे पहले पर्सन थे जिन्होंने यूनाइटेड नेशन को संबोधित किया हिंदी में, यूनाइटेड नेशन को एड्रेस किया हिंदी में। सो वो थे अटल बिहारी वाजपेयी। बहुत कुछ इन्होंने इंडियन पॉलिटिक्स में किया और इनके विरोधी भी इनकी तारीफ करते थे। सबसे खतरनाक बात यही थी कि इनके विरोधी भी इनकी तारीफ करते थे। उसी से, उसी को लेकर मैं आपसे क्वेश्चन पूछ लेता हूं, किसने कहा था, किसने कहा था कि आ, हमारे पास Atal Bihari Vajpayee is just like a Bhishma Pitamah in Indian politics? किसने इनको इंडियन पॉलिटिक्स का भीष्म पितामह कहा था? जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, किसने अटल बिहारी वाजपेयी को कहा था Bhishma Pitamah of Indian politics? Okay, तो करेक्ट आंसर है स्टूडेंट हमारे पास मनमोहन सिंह। जी हाँ, मनमोहन सिंह जो इनके ओपोनेंट थे उन्होंने भी इनकी तारीफ की और मनमोहन सिंह ने इनकी तारीफ करते हुए इनको कहा था he is the Bhishma Pitamah of Indian politics. तो ये थे स्टूडेंट लास्ट वीक की इंपॉर्टेंट न्यूज। आशा करता हूं आपको सब अच्छे समझ आया होगा। हमसे जुड़े रहिए, do subscribe our channel. Thank you, have a nice day.